नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका सौरभ एजुकेशनल प्रो में। तो आज हम इस सेशन में 17 जुलाई के MCQ डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आने वाले वेरियस एग्ज़ाम के लिए बहुत यूज़फुल होंगे, जैसे कि UPSC और आपका RAILWAYS, बैंकिंग, ये सब एग्ज़ाम के लिए बहुत यूज़फुल हैं, SSC. ओके, चलिए सेशन शुरू करते हैं। तो आज का पहला MCQ है, after the corona outbreak which country won the first test match against England? तो कोरोना प्रकोप के बाद किस देश ने इंग्लैंड के खिलाफ पहला टेस्ट मैच जीता? तो कंट्री है वेस्ट इंडीज़। वेस्ट इंडीज़ और इंग्लैंड की एक सीरीज चल रही है, तो इसमें वेस्ट इंडीज़ ने पहला टेस्ट मैच जीत लिया है आफ्टर कोरोना आउटब्रेक। ये पहली टेस्ट सीरीज है कोरोना की। तो इसकी EXPLANATION देखते हैं। Following the corona outbreak West Indies won their first international cricket test match against England by 4 wickets at Ageas Bowl Stadium. Okay, तो इसको हिंदी में भी देख लेते हैं। तो कोरोना प्रकोप के बाद वेस्टइंडीज़ ने अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टेस्ट मैच इंग्लैंड के खिलाफ एजेस बाउल स्टेडियम में 4 विकेट से जीत लिया है। चलिए नेक्स्ट MCQ देखते हैं। Who has been appointed as the Vice President of Asian Development Bank ADB का उपाध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है अशोक लवासा। अशोक लवासा जी हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, तो इनको ही एडीबी का वाइस प्रेसिडेंट भी नियुक्त किया गया है। चलिए इसकी EXPLANATION देखते हैं। तो election commissioner Ashok Lavasa has been appointed the vice president of ADB. He will replace Diwakar Gupta whose term will end on 31st August. Lavasa, a retired 1980 batch IAS officer of Haryana cadre. Lavasa appointed as an election commissioner in January 2018. 2018 में इनको इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया बनाया गया था। तो a term of 2 year is still left for Ashok Lavasa as election commission of India. इसकी हिंदी में भी देख लेते हैं। तो चुनाव आयुक्त अशोक लवासा को एशियाई विकास बैंक एडीबी का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वह दिवाकर गुप्ता का स्थान लेंगे, जिन्हें जिनका कार्यकाल 31 अगस्त को समाप्त होगा। जो लवासा जी हैं ये हरियाणा कैडर के 1980 बैच के एक IAS अधिकारी हैं। लवासा को जनवरी 2018 में चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया था। तो भारत के चुनाव आयोग के रूप में अशोक लवासा जी के भी अभी 2 साल का कार्यकाल शेष है। चलिए नेक्स्ट MCQ देखते हैं।
Who has been conferred with the Infra Business Leader of the Year Award for 2020? तो 2020 के लिए Infra Business Leader Award of the Year Award से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है वेद प्रकाश दुदेजा जी को। इसकी Explanation देखते हैं। Infra Business Leader of the Year Award has been conferred upon Ved Prakash Dudeja. Currently he is serving as Vice Chairman of Rail Land Development Authority. तो Ved Prakash Dudeja has been conferred with various award for his contribution to infrastructure development. Okay, इसकी हिंदी में देख लेते हैं। तो इस वर्ष का अवार्ड इंफ्रा बिजनेस लीडर को वेद प्रकाश दुदेजा जी को प्रदान किया गया है। वर्तमान में वह रेल भूमि विकास प्राधिकरण के उपाध्यक्ष के रूप में सेवारत हैं। वेद प्रकाश दुदेजा को अवसंरचना विकास में उनके योगदान के लिए विभिन्न प्रकाश पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। World most affordable Covid kit Corosure has been developed by. विश्व की सबसे सस्ती कोविड नाइन्टीन किट कोरोश्योर किसके द्वारा विकसित की गई है? तो ये की गई है इंडिया के द्वारा, हमारे द्वारा ही विकसित की गई है। तो देख लेते हैं इसकी Explanation. तो world most affordable Covid kit Corosure has been developed by IIT Delhi. तो आप इसको याद रखना कि आईआईटी दिल्ली ने किसको डेवलप किया है, कोरोश्योर किट को। The Union Minister of Human Resource and Development Ramesh Pokhriyal Nishank launch the world most affordable Covid kit. The test called Corosure has recommended as the world's most affordable COVID diagnostic kit based on RT-PCR. RT-PCR की फुल फॉर्म होती है real time poly polymerase chain reaction. तो आपकी इससे फुल फॉर्म पूछी जा सकती है आपसे। तो the base price of the diagnostic kit is rupees three ninety nine and has received approval from both ICMR और DGCI। तो इसको अप्रूवल भी मिल गया है। तो इसको हिंदी में देख लेते हैं। दुनिया की सबसे सस्ती कोविड नाइन्टीन किट कोरोश्योर आईआईटी दिल्ली द्वारा विकसित की गई है। केंद्रीय मानव संसाधन और विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने दुनिया की सबसे सस्ती कोविड नाइन्टीन किट लॉन्च की है। परीक्षण को कोरोश्योर कहा गया है, जिसे दुनिया का सबसे किफ़ायती बताया गया है। RT-PCR real time polymerase chain reaction पर आधारित कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट, ये है इसका फुल नेम। तो डायग्नोस्टिक किट का आधार मूल्य तीन सौ निन्यानवे रुपये है और इसे आईसीएमआर और डीजीसीआई दोनों से जो मिल गई है, क्या कहते हैं, पर, पर, परमिशन मिल गई है इसकी लॉन्चिंग की। ओके, तो नेक्स्ट देखते हैं।
Which minister has released Pragyata guidelines on digital education? किस मंत्री ने डिजिटल शिक्षा पर प्रज्ञता दिशा निर्देश जारी किया है? तो ये किया है रमेश पोखरियाल निशंक जी ने। इसकी वो देख लेते हैं Explanation. तो Pragyata guidelines on digital education has been released by HRD Minister Ramesh Pokhriyal Nishank. The guidelines will cover the online classes conducted by school due to COVID-19 situation in the country. These guidelines have been introduced to limit the time spent on the screen. तो इसकी हिंदी में भी देख लेते हैं। तो केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा डिजिटल शिक्षा पर प्रगति दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। ये निर्देश देश में कोविड नाइन्टीन स्थिति के कारण स्कूलों द्वारा संचालित ऑनलाइन कक्षाओं को कवर करेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। UNICEF India has collaborated with FICCI for. UNICEF India ने फिक्की के साथ किस सहयोग के लिए कोलैबोरेशन किया, किस किस चीज़ के लिए? तो ये है रीइमेजिन कैंपेन। उसकी Explanation देखते हैं। UNICEF India signed a deal with Federation of India Chambers of Commerce and Industry FICCI. FICCI की फुल फॉर्म है Federation of Indian Chamber of Commerce and Industry, Socio Economic Development Foundation to jointly develop UNICEF Reimagination campaign to support the most vulnerable populations and child during the COVID-19 response. Okay, तो यूनिसेफ ने Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries FICCI और socio economic development foundation SEDI के साथ संयुक्त रूप से यूनिसेफ रीइमेजिन कैंपेन को विकसित करने के लिए कोविड नाइन्टीन की प्रतिक्रिया के दौरान सबसे कमज़ोर आबादी और बच्चों को समर्थन करने के लिए ये लॉन्च किया है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। World Youth Skill Day is celebrated on. विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 15 जुलाई को। पंद्रह fifteen July is celebrated as the World Youth Skill Day. The theme of the World Youth Skill Day is Skills for a Resilient Youth. The day is an opportunity for public and private sector stakeholders, youngsters, technical and vocational education and training institution ओके, हिंदी में देखते हैं। 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व युवा कौशल दिवस 2020 के विषय कुशल युवाओं के लिए कौशल है और यह दिन सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के हितधारकों, युवाओं, तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण संस्थानों के लिए और सभ्य रोजगार और उद्यमिता के महत्व को स्वीकार करने और के लिए मनाया जाता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। तो post Covid coach has been developed by to prevent the spread of COVID nineteen. Post Covid coach किसके द्वारा डेवलप्ड किया गया है जो कोविड नाइन्टीन के प्रसार को रोकने के लिए? तो ये किया गया है इंडियन RAILWAYS के द्वारा। तो इसकी EXPLANATION देखते हैं। Post Covid coach has been developed by Indian Railways to reduce the risk of COVID nineteen infection. Rail compartment factory Kapurthala has designed its model. It has many facilities which can minimize risk of COVID-19 infection like foot operated water tap or soap dispenser and copper coated handrails and latches and titanium dioxide coating. तो इसको हिंदी में देख लेते हैं। तो कोविड नाइन्टीन के संक्रमण के जोखिम को कम करने के लिए भारतीय रेलवे द्वारा पोस्ट कोविड कोच विकसित किया गया है। रेल कंपार्टमेंट कारखाना कपूरथला ने इसका मॉडल तैयार किया है। इसमें सुविधा है जो कोविड नाइन्टीन संक्रमण के जोखिम को कम कर सकती है, जैसे कि पैर से संचालित पानी के नल और साबुन की मशीन और तांबे के लेपित हैंडल और लेसेज टाइटेनियम डाइऑक्साइड की कोटिंग के साथ। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। Who has been conferred with the top publicist award in Global Humanitarian Award 2020? किसे वैश्विक मानवतावादी पुरस्कार 2020 में शीर्ष प्रचारक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है सचिन अवस्थी जी को। EXPLANATION देखते हैं इसकी। तो Sachin Awasthi has been awarded with the top publicist award in the Global Humanitarian Award 2020। तो इनको दिया गया है Ganga awareness journey which is also known as Vande Gange Swachhata Jan Jagran Yatra. Okay, को हिंदी में देख लेते हैं। सचिन अवस्थी को वैश्विक मानवतावादी पुरस्कार 2020 में शीर्ष प्रसारक के रूप में सम्मानित किया गया है। गंगा जागरूकता यात्रा, जिसे वंदे गंगे स्वच्छता जन जागरण यात्रा के रूप में भी जाना जाता है, का आयोजन इनके द्वारा ही किया गया था।
तो ये लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। India's first transshipment hub is located in, Bharat का पहला ट्रांसशिपमेंट हब कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है केरला में। तो इसकी Explanation देखते हैं। The minister of state for shipping Shri Mansukh Mandaviya revived the development activities of Vallarpadam Terminal Cochin. The terminal was recommended as India's first transshipment hub. The work of the transshipment hub is to handle containers and store them temporarily. चलिए इसको हिंदी में देखते हैं। तो जहाज उड्डयन जहाज रानी राज्य मंत्री श्री मनसुख मंडाविया ने कोचिन में वल्लरपदम टर्मिनल की विकास गतिविधियों की समीक्षा की। टर्मिनल की सिफारिश भारत में पहले ट्रांसशिपमेंट हब के रूप में की गई थी। ट्रांसशिपमेंट हब का काम कंटेनरों को संभालना, उनको स्थायी रूप से स्टोर करना है। ओके, तो ये था आज का सेशन। अगर जो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अगर जो आप और किसी टॉपिक पे भी वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ये ज़रूर लिखें कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। और प्लीज़ चैनल को सपोर्ट कीजिए। Thank you so much.